हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से अपने यूट्यूब चैनल नॉलेज में। IFMS 3.0 पर अप्रैल माह के वेतन बिलों में सभी कार्मिकों की GIS की कटौती की जानी है, जिसे हम ग्रुप इंश्योरेंस भी बोलते हैं। तो वह कटौती हमें किस तरह एम्प्लॉय के डिडक्शन में शो करवानी है, किस तरह ऐड करनी है, आइए प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने IFMS 3.0 पे लॉगिन किया हुआ है। आपको सबसे पहले यहाँ पे सैंक्शंस पे जाना है। सैंक्शंस पे जाने के बाद सैलरी सैंक्शंस पे जाना है। उसके बाद आपको थर्ड ऑप्शन मिलेगा डिडक्शन सैंक्शन इंडिविजुअल। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ एम्प्लॉय की लिस्ट ओपन हो जाएगी। अभी आप देख रहे हैं पेज लोड हो रहा है, तो आप ऊपर एक बटन रहता है यहाँ पे रीलोड this page का, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपका ये पेज लोड हो जाएगा एंड एम्प्लॉइज के जो नेम है आपके सामने प्रदर्शित हो जाएंगे। यहाँ देखेंगे हम, हमारे सामने एम्प्लॉइज के नाम शो हो गए हैं। अब जिस एम्प्लॉय के आप कटौती करना चाह रहे हैं ग्रुप इंश्योरेंस की, उसे यहाँ से सर्च करेंगे। अब हम देखेंगे वो एम्प्लॉय हमारे सामने प्रदर्शित हो गया है, तो हम यहाँ पे सिंपल उसके सामने इनिशिएट बटन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही हम इनिशिएट बटन पे क्लिक करेंगे, जो भी अभी एम्प्लॉय की कटौती हो रही है वो हमें यहाँ पे शो हो जाएगी। इसके बाद थोड़ा सा हमें यहाँ पे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद हम देखेंगे यहाँ पे ऐड डिडक्शन का ऑप्शन मिलेगा, तो ऐड डिडक्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे ही हम ऐड डिडक्शन पे क्लिक करेंगे, दो ऑप्शन मिलते हैं, रेकरिंग एंड नॉन रेकरिंग। ये जो कटौती है वो होगी वन टाइम, तो आपको यहाँ पे नॉन रेकरिंग सेलेक्ट करना है। विद इफेक्टिव मंथ सैलरी आपको यहाँ से सेलेक्ट करना है अप्रैल। विद इफेक्टिव डेट यहाँ से एक तारीख सेलेक्ट कर लीजिए आप। उसके बाद डिडक्शन नेम आपको यहाँ से सर्च करना है GIS, या आप उसके कोड से भी उसको सर्च कर सकते हैं। यहाँ आ गया है ग्रुप इंश्योरेंस, तो यहाँ पे आप कोड से सर्च करेंगे तो आपको ये इजीली मिल जाएगा ग्रुप इंश्योरेंस के नाम से। और भी यहाँ पे यहाँ पे GIS के नाम से और भी डिडक्शन है, उनको ऐड मत कीजिएगा, ग्रुप इंश्योरेंस ही आपको यहाँ से ऐड करना है। इसके बाद आपको यहाँ ऑप्शन मिलेगा, यहाँ आप फिक्स्ड अमाउंट देख रहे हैं, तो फिक्स्ड अमाउंट में आप यहाँ पे अमाउंट डाल सकते हैं, कितना अमाउंट आप डिडक्ट करना चाहते हैं एम्प्लॉय का। उसके बाद आपको यहाँ पे एड बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप ऐड बटन पे क्लिक करेंगे, आप देख रहे हैं with effective mode one time, only one time April month के लिए। अब आपको यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल करना है। आप चाहें तो यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर सकते हैं, वो आपकी इच्छा है, अदरवाइज यहाँ से आपकी जो डिडक्शन है वो यहाँ से सबमिट हो जाएगी। अब हम यहाँ पे सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद हमें यहाँ पे यस बटन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद वापस से हमें यस बटन पे क्लिक करना है। अब हम देखेंगे कि your application number has been successfully submitted. अब आपको यहाँ पे ओके बटन पे क्लिक करना है।
ओके बटन पे क्लिक करने के बाद वही एम्प्लॉय की हमें वापस से पे डिटेल चेक करनी है कि वो ऐड हुआ है या नहीं हुआ है। अगर हो गया है तो अच्छी बात है, नहीं हुआ है तो क्यों नहीं हुआ है वो मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पे हम इनिशिएट बटन पे क्लिक करेंगे वापस से। अब आप देखेंगे कि यहाँ पे जो डिडक्शन दिख रही है वो वापस से वही दिख रही है जो पहले की थी, एज it is. कोई भी यहाँ पे जीआईएस की कटौती शो नहीं है। मैंने आपको ये इसलिए बताया है क्योंकि अब जो हम IFMS 3.0 पे काम करते हैं उस पे हम मेकर, चेकर एंड अप्रूवर बना चुके हैं बहुत सारी चीज़ों के लिए, जैसे एम्प्लॉय रजिस्ट्रेशन हो या और भी कोई अलग चीज़ें हो, उनके लिए हम मेकर, चेकर, अप्रूवर बना चुके हैं। अब आपको ये ऊपर रोल दिख रहा है मेकर का, आपको यहाँ से इसको अप्रूवर करना है। जब तक आप उसको अप्रूवर नहीं करेंगे, मेकर से काम करते रहेंगे, चेकर से काम करते रहेंगे, तो आपकी डिडक्शन कभी भी ऐड यहाँ पे नहीं होगी। अब हम वापस से उसको इनिशिएट करेंगे। इनिशिएट करने के बाद स्क्रॉल करेंगे, ऐड डिडक्शन करेंगे, यहाँ से नॉन रेकरिंग सेलेक्ट करेंगे, इफेक्टिव मंथ सेलेक्ट करेंगे, अप्रैल डेट सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद डिडक्शन नेम सेलेक्ट करेंगे, कोड से सर्च कीजिए। उसके बाद आपको यहाँ पे अमाउंट डालना है, कितना अमाउंट डिडक्ट कर रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे सिंपल आपको ऐड बटन पे क्लिक करना है। ऐड बटन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे सबमिट का बटन मिलेगा, इसको आपको क्लिक करना है। वापस से आपको यस बटन पे क्लिक करना है, उसके बाद वापस से यस बटन पे क्लिक करना है और हमें मैसेज मिलेगा your application number has been successfully submitted. अब ये जो वर्क किया है वो हमने अप्रूवर की वजह से किया है, तो हम इसको ओके बटन पे क्लिक करेंगे। अब वापस जाके देखेंगे कि एम्प्लॉय की डिडक्शन में वो जो डिडक्शन है वो इनिशिएट हुई है या नहीं हुई है। वापस से इनिशिएट बटन पे क्लिक करेंगे। अब आप देखेंगे कि यहाँ पे जो ग्रुप इंश्योरेंस का अमाउंट है जो भी है सेवन हंड्रेड रुपीज, आप देख सकते हैं इजीली यहाँ से वो ऐड हो गया है। तो ये मैंने आपको जान करके बताई है ये चीज मेकर से पहले करके कि आपकी जो प्रॉब्लम रहती है कि मेकर से आप बहुत बार डिडक्शन ऐड करने का ट्राई करते हैं बट वो ऐड नहीं होती है, आप ट्राई करते जाते हैं करते जाते हैं, इसका कोई सॉल्यूशन नहीं है। इसका सिर्फ एक ही सॉल्यूशन है, आपको माय रोल है वो अप्रूवर करना है। एंड जो जब आप ट्रेजरी बिल फॉरवर्ड करते हैं तब भी आपको हमेशा रोल अप्रूवर ही सेलेक्ट रखना है। इस चीज को आप जरूर देखिए, अगर आप ये रखेंगे तो आपको IFMS पे किसी भी तरह की प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो ये थी आज की पूरी की पूरी प्रोसेस ग्रुप इंश्योरेंस ऐड करने की। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you so much.